नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Trick Point में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में प्रोटीन से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और क्वेश्चन के बीच में आपको दो से तीन सेकंड भी दे जाएंगे, जिसके बीच में आपको आंसर कमेंट करके बताना है। ठीक है, तो देरी ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी यानी जे बर्जीलियस ने। प्रोटीन शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जे बर्जीलियस ने किया है। ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन का नामकरण किसने किया है? तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर ए यानी मूलर ने। प्रोटीन का जो नामकरण था यानी प्रोटीन नाम जो है वह मूलर ने दिया है, लेकिन इसकी खोज किसने की थी? तो खोज किसने की थी? जे बर्जीलियस ने। तो आप दोनों चीज़ों को याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन की इकाई क्या कहलाती है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी यानी एमिनो एसिड। जो प्रोटीन होता है उसकी इकाई क्या कहलाती है? एमिनो एसिड कहलाती है। ठीक है, अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि कितने प्रकार के एमिनो एसिड से मिलकर प्रोटीन का निर्माण होता है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी यानी बीस प्रकार के, लगभग बीस प्रकार के एमिनो एसिड से मिलकर प्रोटीन का निर्माण होता है, जिसमें दस प्रकार के एमिनो एसिड शरीर खुद ही बना लेता है और दस प्रकार के जो एमिनो एसिड होते हैं वह हम लोग भोजन के जरिए देते हैं। ठीक है, तो दस दस बीस हो गए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि एक ग्राम प्रोटीन से कितने कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी यानी चार कैलोरी। एक ग्राम प्रोटीन से चार कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। सबसे ज़्यादा ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? तो वह प्राप्त होती है कार्बोहाइड्रेट से। ठीक है, तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि गाय के दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी यानी कैरोटीन प्रोटीन। गाय के दूध में कैरोटीन प्रोटीन होता है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि भैंस के दूध में कौन सा प्रोटीन होता है तो उसमें होता है केसीन प्रोटीन। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, मरास्मस रोग किसकी कमी से होता है? तो ये तो बहुत ही आसान है, सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी प्रोटीन की कमी से। जो मरास्मस रोग होता है वह प्रोटीन की कमी से होता है। साथ ही एक रोग होता है क्वाशियोकर, जो कि यह भी प्रोटीन की कमी से होता है। दोनों में अंतर ये होता है कि जो मरास्मस रोग है वह एक वर्ष से कम बच्चों के होता है और जो क्वाशियोकर है वह दो से पाँच वर्ष के बच्चों को होता है। ठीक है, तो आप इन दोनों को याद रखिएगा। अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि पत्तियों का पीला रंग कौन से प्रोटीन के कारण होता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी यानी कैरोटीन प्रोटीन के कारण। ठीक है, जो पत्तियों का पीला रंग होता है वह कैरोटीन प्रोटीन के कारण होता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि नाखून, सींग, बाल इन सब का निर्माण भी कैरोटीन प्रोटीन के कारण ही होता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि मनुष्य के शरीर में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी यानी पंद्रह प्रतिशत। मनुष्य के शरीर में लगभग पंद्रह प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि मनुष्य को प्रतिदिन लगभग साठ से सत्तर ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि शरीर का बॉडी बिल्डिंग किसे कहते हैं? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी प्रोटीन को। जो प्रोटीन होता है उसे शरीर का बॉडी बिल्डिंग भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसका मुख्य कारण है ऊतकों का निर्माण करना होता है, साथ ही साथ यह टूटे फूटे भागों की भी मरम्मत करता है, जिस कारण से इसको शरीर का बॉडी बिल्डिंग कहा जाता है। ठीक है, अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि रेशम में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी यानी फाइब्रिन प्रोटीन। जो रेशम होता है उसमें फाइब्रिन प्रोटीन पाया जाता है। ठीक है, रेशम जिसको सिल्क भी बोलते हैं, तो आप इसको याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि कौन सा प्रोटीन अस्थियों को जोड़ने का काम करता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी यानी कोलेजन प्रोटीन। जो कोलेजन प्रोटीन होता है वह अस्थि और उपास्थियों को आपस में जोड़ने का कार्य करता है, तो आप इसको याद रखिएगा। अब अगला क्वेश्चन है कि प्रोटीन की सर्वाधिक मात्रा किस में पाई जाती है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी यानी सोयाबीन में। सोयाबीन में लगभग प्रोटीन की चालीस प्रतिशत मात्रा पाई जाती है। उसके बाद मूंगफली में छब्बीस प्रतिशत, फिर मछली के तेल में सोलह प्रतिशत और अंडा में लगभग तेरह प्रतिशत। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा किसमें? सोयाबीन में। अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि मकड़ी के जाल में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी बीटा प्रोटीन। मकड़ी के जाल में बीटा प्रोटीन पाया जाता है। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है कि अंडे में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी यानी एल्ब्यूमिन प्रोटीन। अंडे में एल्ब्यूमिन प्रोटीन पाया जाता है। एग्जाम में ज़्यादातर जब प्रोटीन से क्वेश्चन आएंगे तो ऐसे ही आपके सामने आएंगे। तो एक बार मैं आपको रिवीजन करवा देता हूँ कि जो नाखून होता है, सींग होता है, बाल होता है, दूध का रंग होता है, ठीक है, और पत्तियों का जो पीला रंग होता है वह कैरोटीन प्रोटीन के कारण होता है। इसमें थोड़ा सा अंतर होगा दूध वाले में, जैसे गाय के दूध में कैरोटीन प्रोटीन होता है यानी पीले दूध में, और भैंस के दूध में केसीन प्रोटीन होता है। या फिर ऐसा समझिए कि पीले दूध में कैरोटीन प्रोटीन और सफ़ेद दूध में केसीन प्रोटीन होता है। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद एल्बुमिन प्रोटीन जो होता है वह अंडे में पाया जाता है। फाइब्रिन प्रोटीन जो है वह सिल्क यानी रेशम में पाया जाता है। कोलेजन प्रोटीन जो है वह अस्थि और उपस्थि को जोड़ने का काम करता है। उसके बाद एक होता है अल्फा केराटिन प्रोटीन जो कि पक्षियों के नाखून और पंख में पाया जाता है, पशुओं के सींग और खुर में पाया जाता है और मनुष्यों के नाखून, बाल और त्वचा में पाया जाता है। तो एक ये भी होता है अल्फा केराटिन प्रोटीन। वैसे मैंने आपको बता दिया कि केराटिन प्रोटीन पाया जाता है, तो फिलहाल आप इसको भी याद रखिएगा। और एक चीज़ आप ये याद रखिएगा कि जो मकड़ी होता है उसके जाले में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, तो उसके जाल में पाया जाता है बीटा प्रोटीन। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इन सबको आपको साथ में याद रखना है। अब हमारे सामने अगला क्वेश्चन है कि रोडोप्सिन प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? तो सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए यानी आँख में। जो रोडोप्सिन प्रोटीन होता है वह आँख में पाया जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इसे दृष्टि वैगनी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो आप इसको याद रखिएगा। तो इस तरह से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।